इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Satasun Cream एक एंटीफंगल दवा है जिसका इस्तेमाल त्वचा के फंगल इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है। ये एथलीट फुट, धोबी खुजली, थर्श, दाद और सूखी परतदार त्वचा जैसे संक्रमण का कारण बनने वाले कवक को मारकर काम करता है। Satasun Cream का इस्तेमाल डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में किया जाना चाहिए। अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसका नियमित रूप से उपयोग करें। अपनी आवश्यकता से अधिक उपयोग न करें, क्योंकि इससे आपकी स्थिति तेजी से साफ नहीं होगी और केवल दुष्प्रभाव बढ़ सकते हैं। निर्धारित से अधिक समय तक दवा का उपयोग न करें और यदि दो से चार सप्ताह के उपचार के बाद भी आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है तो डॉक्टर को बताएं। प्रभावित क्षेत्र को साफ, सूखा और उपयोग करने से पहले और बाद में हाथ धोने से दवा के प्रभाव को बढ़ाया जा सकता है। यदि आपके पास एथलीट फुट है तो अपने मोजे या चड्डी को अच्छी तरह से धो लें और यदि संभव हो तो अपने जूते रोजाना बदलें। Satasun Cream का उपयोग करने के सबसे आम दुष्प्रभावों में जलन, जलन, खुजली और लालिमा जैसी अनुप्रयोग साइट प्रतिक्रियाएं शामिल हैं। अपनी आंखों के सीधे संपर्क से बचें। आकस्मिक संपर्क के मामले में अपनी आंखों को पानी से धो लें और तत्काल चिकित्सा की तलाश करें। यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मुंह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करेंगी, लेकिन इसका उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपने हाल ही में एक अन्य दवा का उपयोग किया है जिसमें स्टेरॉइड होता है या किसी अन्य एंटीफंगल दवा से एलर्जी की प्रतिक्रिया होती है। अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।